स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर आप डायरेक्ट स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश करते हैं तो वहाँ पर जोखिम बहुत ज़्यादा होता है। इसी तरह अगर आप बिल्कुल सेफ investment के हिसाब से पैसे को बैंक एफडी में निवेश करते हैं तो वहाँ पर रिटर्न आपको बहुत ज़्यादा कम मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेकर और यहाँ पर अपने पैसे को इनडायरेक्ट तरीके से स्टॉक मार्केट के अंदर Mutual Funds स्कीम के थ्रू निवेश करते हैं तो आप यहाँ पर एक ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। आज हम आपके लिए lic का एक ऐसा फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आप सिर्फ एक लाख रुपए का निवेश करते हैं तो यहाँ से करीब पचास लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। या फिर दोस्तों इस स्कीम के अंदर अगर आप एक बार आठ लाख रुपए का निवेश करते हैं तो यहाँ पर हर महीने सात हज़ार रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं और आप अपने पैसे को भी यहाँ पर करीब नवासी लाख यानी नब्बे लाख रुपये तक बढ़ा सकते हैं। इसी तरह इस स्कीम के अंदर अगर आप मात्र यहाँ पर अट्ठारह सौ रुपये महीना का भी निवेश करते हैं तो एक करोड़ रुपये का फंड बना सकते हैं। दोस्तों ये स्कीम उन लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी जो हर महीने एक इनकम शुरू करना चाहते हैं lumpsum पैसे निवेश करके, या फिर ये स्कीम उन लोगों के लिए भी काफ़ी बढ़िया रहेगी जो एक बार पैसे निवेश करके लंबे टाइम में एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, या फिर अगर थोड़े-थोड़े पैसे भी आप निवेश करना चाहते हैं तब भी आप lic की इस स्कीम के अंदर निवेश कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आप मात्र अट्ठारह सौ रुपये महीना जमा करके भी अपने लिए एक करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इस फंड का पूरा रिव्यू करेंगे और साथ के साथ कैलकुलेशन भी करेंगे। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर स्कीम के रिटर्न की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो स्कीम का ऑल टाइम का रिटर्न 14.52% का है। अगर पिछले पाँच साल की बात करें तो स्कीम ने 14.53% का रिटर्न दिया है। तीन साल की बात की जाए तो स्कीम का रिटर्न शानदार 20.71% का है। दोस्तों Mutual Funds की ये बेहतरीन स्कीम है क्योंकि लॉन्ग टाइम में स्कीम ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिया है। और दोस्तों स्कीम करीब पंद्रह साल पुरानी है और नाम है L I C M F large and mid cap fund direct plan growth. दोस्तों इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर बेहतरीन क्वालिटी की मिड कैप सेक्टर और लार्ज कैप सेक्टर की जो कंपनीज हैं उनके अंदर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर अगर हम स्टेबल रिटर्न की बात करें तो लार्ज कैप कंपनियों ने काफ़ी शानदार रिटर्न दिया है, चाहे से हम रिलायंस की बात करें या फिर विप्रो की। दोस्तों ये कुछ ऐसी कंपनीज हैं लार्ज कैप जिन्होंने लॉन्ग टाइम में काफ़ी शानदार प्रॉफिट कराया है और आने वाले टाइम में भी इन कंपनियों से अच्छे प्रॉफिट की उम्मीद है। यही वजह है कि यहाँ पर आप एक बढ़िया प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें कि यहाँ पर Mutual Funds में निवेश कैसे करना होता है तो इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला SIP यानी सिस्टमैटिक investment प्लान, इसके अंदर आप थोड़े-थोड़े पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दूसरा lumpsum यानी वन टाइम investment का, यहाँ पर आप एक बार पैसे निवेश करके लॉन्ग टाइम में एफडी की तरह एक बड़ा फंड बनाते हैं। और Mutual Funds के अंदर तीसरा ऑप्शन आपको मिलता है swp प्लान का, यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान का। इसके अंदर क्या होता है कि एक बार आप lumpsum पैसे निवेश करके यहाँ पर हर महीने एक इनकम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर स्कीम के एनएवी की यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह ट्वेंटी सेवन रुपीज़ नाइन्टी थ्री पैसे का। दोस्तों एनएवी Mutual Funds का यूनिट प्राइस होता है। इसके अंदर आप चाहें से SIP में निवेश करें या फिर अगर आप lumpsum निवेश करें या फिर swp प्लान में, तो दोस्तों जो भी करंट एनएवी का प्राइस होगा, जितने भी पैसे आप जमा करेंगे उसमें उसके हिसाब से ही यूनिट लॉट की जाएंगी।
रेटिंग की बात करें तो शानदार फोर है और फंड साइज़ एक हज़ार नौ सौ चवालीस करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस Mutual Funds स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर हम मिनिमम SIP की बात करें तो इस स्कीम के अंदर आप मिनिमम हज़ार रुपये से SIP शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी हज़ार रुपये निवेश करना चाहते हैं और आने वाले टाइम में इसे बढ़ाना चाहते हैं तो Mutual Funds के अंदर टॉपअप ऑप्शन के तहत आप इसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर किन शेयरों में निवेश किया गया है, तो यहाँ पर दोस्तों 68 स्टॉक्स हैं जिनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। अगर हम लार्ज कैप स्टॉक की बात करें तो इसके अंदर ICICI bank, Infosys, HDFC bank, TCS, Reliance industry, Atul limited, Aditya Birla fashion retail, Hindustan Unilever. दोस्तों, ये कुछ ऐसी कंपनीज हैं जिनके आने वाले टाइम में अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद है और इससे पहले भी इन कंपनियों ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिया है, उनके अंदर ही आपका पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की, तो इस फंड को मैनेज करें योगेश पाटिल 2020 से। दोस्तों, किन स्टॉकों के अंदर आपका पैसा निवेश करना है और कब निकालना है, ये सब कुछ मैनेजमेंट टीम ही डिसाइड करती है। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर LIC mutual fund house की, तो इंडिया में 20 नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में और कंपनी के पास जो यूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब सत्रह हज़ार नौ सौ तेरह करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर LIC mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों, ये तो बात हुई स्कीम की। स्कीम का जो रिटर्न है ऑल टाइम का वो काफ़ी बढ़िया है। अगर हम लंबे टाइम की बात करें तो 14.52% का लगातार 15 साल से, लेकिन आने वाले टाइम में अगर आपको सिर्फ 14% एनुअली का भी रिटर्न मिलता है और आप इसके अंदर हर महीने अट्ठारह सौ रुपये निवेश करते हैं तो कितना फंड बना सकते हैं, या फिर अगर आप एक लाख रुपए lumpsum निवेश करते हैं तो कितना फंड मिल सकता है और कैसे इसके अंदर आप यहाँ पर सात हज़ार रुपये की इनकम हर महीने शुरू कर सकते हैं। चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेशन के साथ समझते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं monthly income स्कीम की कि इसके अंदर आप कैसे सात हज़ार रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर इस स्कीम के अंदर आपको एक बार आठ लाख रुपए का निवेश करना होगा। रिटर्न जैसे हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 14% का। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप इस स्कीम के अंदर पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो सात हज़ार रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपको इसके अंदर करीब चार लाख बीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा, यानी इतने पैसे आपके बैंक खाते में आ जाएंगे और आपके आठ लाख रुपये बढ़कर करीब नौ लाख पचास हज़ार दो सौ सत्तानवे रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर निवेश करके रखते हैं दस साल के लिए तो सात हज़ार रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपको इसके अंदर आठ लाख चालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके आठ लाख रुपये बढ़कर बारह लाख उनतालीस हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इसी तरह अगर आप इस पैसे को निवेश करते हैं यहाँ पर पंद्रह साल के लिए तो सात हज़ार रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपको इसके अंदर बारह लाख साठ हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके आठ लाख रुपये बढ़कर सत्रह लाख छियानवे हज़ार आठ सौ छियासठ रुपये हो जाएंगे।
दोस्तों, इस पैसे को अगर आप यहाँ पर निवेश करते हैं 20 साल के लिए तो सात हज़ार रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपको इसके अंदर सोलह लाख अस्सी हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके आठ लाख रुपये बढ़कर अट्ठाईस लाख उनहत्तर हज़ार छः सौ सतहत्तर रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप निवेश करते हैं 25 साल के लिए तो सात हज़ार रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से आपको इसके अंदर 21 लाख रुपए का पे आउट मिल जाएगा और आपके 8 लाख रुपए बढ़कर उनचास लाख पैंतीस हज़ार दो सौ चौरासी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, इसी तरह अगर आप इस पैसे को यहाँ पर 30 साल के लिए निवेश करके रखते हैं और सात हज़ार रुपये की इनकम शुरू करते हैं तो यहाँ पर आपको इतने टाइम में करीब पच्चीस लाख बीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके आठ लाख रुपये बढ़कर नवासी लाख बारह हज़ार चार सौ चौंतीस रुपये हो जाएंगे। दोस्तों, ये तो बात हुई swp प्लान यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान की। अगर हम बात करें यहाँ पर SIP की तो दोस्तों ये है हमारे पास एक SIP कैलकुलेटर। अगर आप इस स्कीम के अंदर यहाँ पर हर महीने मात्र अट्ठारह सौ रुपये का निवेश करते हैं और रिटर्न दोस्तों हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में फोर्टीन परसेंट का। इस अट्ठारह सौ रुपये महीने को अगर आप लगातार पाँच साल तक निवेश करते हैं तो यहाँ पर टोटल आप इसके अंदर एक लाख आठ हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब अड़तालीस हज़ार नौ सौ इकसठ रुपये का होगा, यानी कि पाँच साल के बाद आपके पास करीब एक लाख छप्पन हज़ार नौ सौ इकसठ रुपये होंगे। दोस्तों, इस SIP को अगर आप कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर दस साल के लिए तो दोस्तों अट्ठारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर दो लाख सोलह हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब दो लाख पचपन हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये का होगा, यानी कि दस साल के बाद आपके पास चार लाख इकहत्तर हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये होंगे। दोस्तों, इस SIP को अगर आप कंटिन्यू करते हैं पंद्रह साल के लिए तो अट्ठारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर तीन लाख चौबीस हज़ार रुपये निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब सात लाख उनासी हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये का होगा, यानी कि पंद्रह साल के बाद आपके पास करीब ग्यारह लाख तीन हज़ार एक सौ सैंतीस रुपये होंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप निवेश करते हैं बीस साल के लिए तो यहाँ पर अट्ठारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर चार लाख बत्तीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब उन्नीस लाख सैंतीस हज़ार चार सौ तेईस रुपये का होगा, यानी टोटल बीस साल के बाद आपके पास करीब तेईस लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ तेईस रुपये होंगे। दोस्तों, अगर आप इस पैसे को लगातार यहाँ पर पच्चीस साल के लिए निवेश करते हैं तो अट्ठारह सौ रुपये महीने के हिसाब से टोटल आप इसके अंदर पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब तैंतालीस लाख उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का होगा, यानी टोटल पच्चीस साल के बाद आपके पास करीब उनचास लाख नौ हज़ार सौ रुपये होंगे। इसी तरह दोस्तों, अगर आप यहाँ पर तीस साल तक लगातार अट्ठारह सौ रुपये महीना निवेश करते हैं तो टोटल आप इसके अंदर छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो रिटर्न आपको मिलेगा वो करीब तिरानवे लाख चौवन हज़ार सात सौ रुपये का होगा, यानी टोटल आपके पास करीब तीस साल के बाद एक करोड़ दो हज़ार सात सौ रुपये यानी लगभग एक करोड़ रुपये का फंड होगा। इसी तरह अगर हम बात करें यहाँ पर lumpsum की तो दोस्तों ये हमारे पास lumpsum कैलकुलेटर। अगर आप मात्र एक लाख रुपए इसके अंदर आज निवेश करते हैं और यहाँ पर आपको चौदह परसेंट का रिटर्न मिलता है, और यहाँ पर इस एक लाख रुपए को अगर आप पाँच साल के लिए निवेश करके रखते हैं तो इस पर जो रिटर्न मिलेगा वो करीब बानवे हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये का होगा, यानी टोटल आपको पाँच साल के बाद करीब एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये मिलेंगे। दोस्तों, अगर आप इस lumpsum पैसे को निवेश करके रखते हैं दस साल के लिए तो इस पर एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो दो लाख सत्तर हज़ार सात सौ बाईस रुपये का होगा। एक लाख रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको तीन लाख सत्तर हज़ार सात सौ बाईस रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप निवेश करते हैं यहाँ पर पंद्रह साल के लिए तो यहाँ पर आपको एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो करीब छः लाख तेरह हज़ार सात सौ चौरानवे रुपये का होगा, यानी कि एक लाख रुपए आपने जो निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको करीब सात लाख तेरह हज़ार सात सौ चौरानवे रुपये मिलेंगे। इस पैसे को अगर आप यहाँ पर निवेश करके रखते हैं बीस साल के लिए तो आपको एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो बारह लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ उनचास रुपये का होगा। एक लाख रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको तेरह लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ उनचास रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप पच्चीस साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो करीब पच्चीस लाख छियालीस हज़ार एक सौ बानवे रुपये का होगा। एक लाख रुपए जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको छब्बीस लाख छियालीस हज़ार एक सौ बानवे रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप lumpsum यहाँ पर तीस साल के लिए निवेश करते हैं तो इस पर एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो करीब उनचास लाख पचानवे हज़ार सोलह रुपये का होगा। एक लाख रुपये जो आपने निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको पचास लाख पचानवे हज़ार सोलह रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों, Mutual Funds की काफ़ी बेहतरीन स्कीम है। इसके अंदर आप चाहें तो हर महीने की इनकम भी शुरू कर सकते हैं, या फिर अगर आप थोड़े थोड़े पैसे निवेश करना चाहते हैं तब भी यहाँ पर आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं, या फिर तीसरा, हर महीने अगर आप इनकम शुरू करना चाहते हैं तो जितने भी पैसे आप जमा करेंगे उस पर हर महीने की इनकम भी शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, Mutual Fund की ये काफ़ी बेहतरीन स्कीम है lic की। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है या आपको स्कीम के बारे में कुछ और जाना है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।